हेलो स्टूडेंट्स, क्लास टेंथ के मैथ्स के थर्ड चैप्टर में आपका स्वागत है, जिसका नाम है linear equation in two variable. आज के वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज 3.1 का क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन है, form the pair of linear equations in the following problem and find their solutions graphically. तो हमें यहाँ पे टोटल दो पार्ट्स गिवन है। फिलहाल आपके स्क्रीन के ऊपर सिर्फ एक ही पार्ट नज़र आ रहा होगा, सेकंड पार्ट मैं अभी कुछ देर में सॉल्व करा दूंगा। तो फर्स्ट पार्ट में कह रहा है कि टेन स्टूडेंट हैं क्लास टेंथ में जिन्होंने Mathematics quiz में पार्टिसिपेट किया है। तो हमारे पास टोटल स्टूडेंट कितने हैं? टोटल स्टूडेंट्स टोटल स्टूडेंट्स हैं हमारे पास टेन। ठीक है, हमें क्या बोला है कि टोटल टेन स्टूडेंट हैं जिन्होंने Mathematics quiz में पार्टिसिपेट किया है। फिर आगे क्वेश्चन में बोल रहा है number of girls is four more than the number of boys, मतलब लड़कियां लड़कों से चार ज़्यादा हैं in in a comparison to counting. तो मतलब अगर हम लोग मान लें कि गर्ल्स एक्स हैं और boys वाई हैं, मतलब total number of girls X हैं और total number of boys Y हैं, क्योंकि हमें क्वेश्चन में ये तो बताया नहीं है कि कितनी लड़कियां हैं और कितने लड़के हैं। क्वेश्चन में तो ये बोला है कि जो गर्ल्स हैं वो चार ज़्यादा हैं boys से। ठीक है, क्वेश्चन में क्या बोला है, गर्ल्स गर्ल्स जो हैं वो चार ज़्यादा हैं, चार ज़्यादा मतलब चार प्लस करना है किससे, boys से। ठीक है, तो गर्ल्स जो हैं वो चार ज़्यादा हैं boys से, ऐसा मैं कह सकता हूँ। क्वेश्चन में क्या बोला है, number of girls is four more than the number of boys, girls जो हैं वो चार ज़्यादा हैं लड़कों से। ठीक, तो गर्ल्स हम लोगों ने एक्स माना है equals to four plus boys को हम लोगों ने वाई माना है। ठीक है, अगर इस वाई को उधर लेकर जाया जाए तो क्या हो जाएगा, x minus y equals to four. तो हमारे पास पहला इक्वेशन बन चुका है। तो क्योंकि हमारे पास टोटल टेन स्टूडेंट हैं, तो मुझे एक बात बताइए, अगर मैं x और y को जोड़ दूं तो क्या टेन नहीं आएगा? क्योंकि गर्ल्स x हैं और boys y हैं, तो अगर मैं गर्ल्स और boys को ऐड कर दूं तो एक्चुअली टोटल स्टूडेंट नहीं मिल जाएगा? बिल्कुल मिल जाएगा। ठीक है, इसका मतलब ये है कि x प्लस वाई करने पे हमें टेन मिलेगा। ठीक है, सही बात है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो दो इक्वेशन हमारे पास बन गए हैं, अब इन्हें हम लोगों को graphically सॉल्व करना है। ठीक है, तो आई थिंक क्लास नाइन्थ में आपने ग्राफिकल मेथड सीखा होगा, भूल गए हैं तो कोई बात नहीं है, मैं अभी बता दूंगा। ठीक है, तो पहले आपको ये समझना है कि ये इक्वेशन और ये इक्वेशन बना कैसे है। क्वेश्चन में बोला था दस स्टूडेंट हैं टोटल, तो मैंने मान लिया टोटल स्टूडेंट टेन है। अब क्योंकि हमें ये नहीं पता था कि क्लास में कितनी लड़कियां हैं कितने लड़के हैं, तो मैंने मान लिया कि लड़कियां एक्स हैं और लड़के वाई हैं। क्वेश्चन में ये बोला था कि लड़कियां जो हैं वो चार ज़्यादा हैं लड़कों से, लड़कियां क्या हैं, चार ज़्यादा हैं लड़कों से, तो इसीलिए लड़कों में मैंने चार ऐड किया है ताकि इक्वेशन बराबर हो सके।
ठीक है। तो लड़कियों की जगह मैंने x रख दिया, फोर की जगह फोर, बॉयज़ की जगह y। इस y को उधर लेके आया हूँ तो x माइनस वाई हो जाएगा, इधर फोर हो जाएगा, एक इक्वेशन बन जाएगा। और क्योंकि टोटल स्टूडेंट टेन है, अगर लड़कियाँ x हैं लड़के y हैं तो दोनों को जोड़ दें तो टेन ही आ जाएगा। तो x plus y equals to ten, दो इक्वेशन बन गए हैं। अब इन्हें हम लोग ग्राफिकल मेथड से सॉल्व करेंगे। तो हमारे पास पहला इक्वेशन बना था x minus y equals to four, ठीक है, और दूसरा इक्वेशन बना था x plus y equals to ten, ठीक है। तो जब भी ग्राफिकल मेथड से सॉल्व करना रहे तो आप कोशिश ये किया करिए कि इस इक्वेशन से दो पॉइंट्स निकाल लिया जाए। कैसे निकालेंगे दो पॉइंट, देखिएगा। पहले x के जगह जीरो रख देंगे। आप सोचिए इस इक्वेशन में अगर x के जगह जीरो रख दें तो हमें y की वैल्यू मिल जाएगी ना। तो zero minus y equals to four, तो ज़ीरो तो हटा ही दिया जाता है, ये माइनस उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, y equals to minus four. मतलब जब मैंने x के जगह जीरो रखा तो मुझे y की वैल्यू क्या मिल गई, y की वैल्यू मिल गई माइनस फोर, और इससे पॉइंट क्या बन जाएगा, ज़ीरो कॉमा माइनस फोर, ठीक है। अब देखिएगा मैं इसको मिटा दे रहा हूँ, ये सब करना आप जानते होंगे। अब मैं क्या करूँगा, y के जगह जीरो रखूँगा, y के जगह जीरो रखूँगा तो मुझे x की वैल्यू मिल जाएगी। इस y के जगह मुझे जीरो रखना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, x minus zero equals to four, तो यहाँ से x की वैल्यू फोर आ जाएगी, है ना, ज़ीरो तो हट जाएगा ना। तो आप देख रहे हैं जब y की वैल्यू ज़ीरो रखा मैंने तो x की वैल्यू फोर आ गई और यहाँ से हमें पॉइंट मिल जाएगा फोर कॉमा ज़ीरो, ऑब्वियस सी बात है, ठीक। उसी तरह यहाँ से भी पहले हम लोग x की वैल्यू ज़ीरो रखेंगे, तो अगर x की जगह ज़ीरो रख देंगे तो आपको क्लियरली दिख रहा है कि y की वैल्यू टेन मिलेगी, है ना। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ y की वैल्यू टेन मिलेगी। फिर मैं y के जगह ज़ीरो रखूँगा, जब मैं y के जगह ज़ीरो रखूँगा तो क्लियरली दिख रहा है x की वैल्यू टेन मिलेगी, है ना, तो x की वैल्यू टेन हो जाएगी। ऊपर वाले से पहला पॉइंट क्या बनेगा, ज़ीरो कॉमा टेन, और नीचे वाले से पहला पॉइंट क्या बनेगा, टेन कॉमा ज़ीरो। अब इसी को ही graph पे प्लॉट करना है तो उसके लिए मैं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना लूँगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें graph गिवन है, मैंने रफ graph बनाया है, ऑब्वियस सी बात है मेरे पास graph पेपर नहीं होगा, ठीक है। तो आप लोग graph पेपर में बनाएंगे तो बहुत ही सुंदर सा graph आपको मिलेगा। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि मैंने टू टू का गैप लिया है, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। आप वन वन का भी गैप ले सकते हैं, बशर्ते ज़ीरो कॉमा टेन अट जाए आपके graph पेपर में, ठीक है। अब बहुत ध्यान से देखिएगा, पहले हमें zero comma minus four plot करना है, तो माइनस फोर तो नीचे आएगा, तो इसके लिए मुझे लाइन को नीचे लेके जाना पड़ेगा। तो ये रहा माइनस टू और ये रहा माइनस फोर, ठीक है। अब देखिएगा बहुत ध्यान से, हमें ज़ीरो कॉमा माइनस फोर कहाँ मिलेगा, यहाँ मिलेगा ना, यही है ज़ीरो कॉमा माइनस फोर, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक पॉइंट बना दे रहा हूँ ऐसे करके, ठीक है, दिख रहा होगा आपको, ये रहा ज़ीरो कॉमा माइनस फोर। अब हम लोग फोर कॉमा ज़ीरो बनाएंगे, फोर कॉमा ज़ीरो यह रहा, तो यहाँ पे मैं एक हल्का सा टिक लगा दूंगा। अब इनसे लाइन ज्वाइन कर देंगे तो एक लाइन मिल जाएगी। देखिएगा किस तरह से लाइन ज्वाइन होगी, इस तरीके से, है ना। जब आप इस पॉइंट और इस पॉइंट को मिलाएंगे तो ये वाली लाइन मिल जाएगी। बारी है इस ज़ीरो कॉमा टेन और टेन कॉमा ज़ीरो को प्लॉट करने की। तो ज़ीरो कॉमा टेन यहाँ पे आएगा क्योंकि वाई एक्सिस पे टेन होगा, है ना। तो ज़ीरो कॉमा टेन ये रहा, और टेन कॉमा ज़ीरो कहाँ होगा, यहाँ होगा टेन कॉमा ज़ीरो। तो इसको भी प्लॉट कर लेंगे, ये रहा टेन कॉमा ज़ीरो। अब दोनों पॉइंट्स को मिला देंगे तो हमें एक और लाइन मिल जाएगी, ठीक। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लाइन मिल रही है आपस में, ठीक है। दोनों लाइनें कहाँ पे मिल रही हैं, इस पॉइंट पे मिल रही हैं, ठीक। अब बहुत ध्यान से देखिएगा, इस पॉइंट से मैं अगर नीचे इस तरह से लाइन खींचूंगा तो यहाँ पे नीचे जाएगा, और इस पॉइंट से अगर मैं इधर लाइन खींचूंगा तो देखिए इस तरह से जाएगा, ठीक। तो ये जो डिस्टेंस है वो एक्चुअली टू और फोर के बीच में आ रहा है, और ये जो डिस्टेंस है वो सिक्स और एट के बीच में आ रहा है, बीचों बीच। तो ऐसा मैं कह सकता हूँ ये सेवन होगा, ये क्या होगा सेवन, और ये होगा थ्री। तो हमारा पॉइंट क्या हो जाएगा सेवन कॉमा थ्री, सही बात है। ये सेवन होगा तो इसलिए ये कोऑर्डिनेट सेवन, ये थ्री होगा तो इसलिए ये कोऑर्डिनेट थ्री। तो दोनों लाइन जहाँ पे मिलती हैं वही हमारा सोल्यूशन हो जाता है, आंसर हो जाता है। तो इंटरसेक्ट कहाँ कर रहे हैं लाइंस, इंटरसेक्ट कर रहे हैं सेवन कॉमा थ्री पर। तो इसका मतलब x की वैल्यू सेवन और y की वैल्यू थ्री। x मतलब लड़कियां, तो गर्ल्स कितनी हैं टोटल, गर्ल्स हैं सेवन और boys कितने हैं, थ्री हैं। boys कितने हैं, थ्री हैं। तो आप देख सकते हैं जो लड़कियां हैं वो लड़कों से चार ज़्यादा हैं, है ना। और टोटल जो है वो टेन स्टूडेंट पार्टिसिपेट किए हैं, क्योंकि सेवन और थ्री को जोड़ने पर टेन आएगा। फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व हो गया है। अगर आपको नहीं समझ में आया तो एक बार और देख लीजिए, दूसरे बार में सौ परसेंट समझ में आ जाएगा। अब हम लोग अगला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है, five pencil and seven pens together cost fifty rupees. पांच पेंसिल और सात पेन का जो कॉस्ट है वो पचास रुपये है। फिर कह रहा है whereas seven pencil and five pen together cost forty six rupees. कह रहा है find the cost of one pencil and that of one pen. ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मुझे ये बोल रहा है कि पांच पेंसिल और सात पेन का जो कॉस्ट है वो पचास रुपये है। ठीक, तो सपोज करिए ये आपके पास पेंसिल है जिसका कॉस्ट एक्स रुपीज़ है। ठीक है, एक पेंसिल का जो कॉस्ट है वो मान लेते हैं एक्स रुपीज़ है, और आपके पास एक पेन है जिसका कॉस्ट वाई रुपीज़ है। आपके पास एक पेंसिल है जिसका कॉस्ट एक्स रुपीज़ है और आपके पास एक पेन है जिसका कॉस्ट वाई रुपीज़ है। क्वेश्चन में बोला है पांच पेंसिल है, तो एक पेंसिल का अगर पैसा एक्स रुपीज़ है तो पांच पेंसिल का पैसा क्या फाइव एक्स रुपीज़ होगा? बिल्कुल होगा। फिर अगर एक पेन का कॉस्ट वाई रुपीज़ है तो सेवन पेन का कॉस्ट कितना होगा? सेवन वाई होगा। यहाँ पे मैंने सेवन वाई लिख दिया। कह रहा है अगर आपने पांच पेंसिल सात पेन लिया है तो आपका टोटल खर्चा पचास रुपये है। इसका मतलब अगर इन दोनों को जोड़ दें तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा? फिफ्टी आ जाएगा।
नहीं, अरे फाइव एक्स क्या है, कितना पेंसिल का पैसा हुआ टोटल, और सेवन पेन का टोटल कॉस्ट सेवन वाई हुआ, तो दोनों कॉस्ट को जोड़ दें तो हमें टोटल कॉस्ट मिल जाएगा। ठीक, तो एक इक्वेशन बन गया है। अब एक और इक्वेशन बनाएंगे जिसमें सात पेंसिल है और पाँच पेन है। तो अगर एक पेंसिल एक्स रुपीज़ की है तो seven pencil seven x rupees की होंगी, ठीक है, प्लस एक पेन वाई रुपीज़ का है तो five pen five y rupees के होंगे, प्लस फाइव वाई। और टोटल कॉस्ट कितना पड़ रहा है खरीदने का, फोर्टी सिक्स रुपीज़, ठीक है, तो इधर फोर्टी सिक्स आ जाएगा। दो इक्वेशन बन गए हैं, अब आपको इसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो ऑब्वियस बात है graphically ही सॉल्व करेंगे। आपको अगर ये बनाना है तो बना सकते हैं, मैं इसे मिटा दे रहा हूँ। तो आपके पास यहाँ पे दो अलग अलग इक्वेशन हैं, इससे आपको दो पॉइंट्स फाइंड करने होंगे। पहले वाले से देखिए मैं x की वैल्यू ज़ीरो, सॉरी पहले y की वैल्यू ज़ीरो रखूँगा, मैं y की वैल्यू ज़ीरो रख दूंगा तो ये टर्म तो ख़त्म हो जाएगा पूरा का पूरा, हमें मिलेगा क्या, five x equals to fifty. तो जब फाइव से आप डिवाइड कर देंगे फिफ्टी बाई फाइव हो जाएगा, तो x की वैल्यू टेन मिल जाएगी, ठीक है। तो इसीलिए जब y ज़ीरो रखेंगे तो हमें x की वैल्यू टेन मिलेगी, ठीक। अब y की वैल्यू निकालने के लिए x को ज़ीरो रखना पड़ेगा, है ना। जब इसमें x ज़ीरो रखेंगे तो आप ही सोचिए ये पूरा का पूरा टर्म गायब हो जाएगा, ठीक है। तो seven y equals to fifty बचेगा, seven y equals to fifty बचेगा हमारे पास। तो अगर आप इस केस में सेवन से डिवाइड करेंगे फिफ्टी को तो डिवाइड नहीं होगा, पॉइंट में आएगा, ठीक है। तो क्योंकि graph पे पॉइंट प्लॉट करना बहुत टफ होता है तो हम लोग x की जगह ज़ीरो नहीं रख पाएंगे, ठीक है। आपको वही बात समझ में, x की जगह फिर ऐसा कौन सा नंबर रखें कि जिसको अगर मैं सॉल्व करूं तो y की वैल्यू पॉइंट में न मिले। तो मेरा अंदाज़ा है कि मैं x की जगह अगर थ्री रखूँगा तो देखिए क्या होगा, फाइव एक्स है तो यानी फाइव इंटू थ्री हो जाएगा, five into three plus seven y equals to fifty, ठीक है। फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन होता है, plus seven y equals to fifty, ठीक। ये फिफ्टीन वाई उधर जाएगा तो माइनस में आ जाएगा, तो seven y equals to fifty minus fifteen, ठीक है। तो ये आ जाएगा थर्टी फाइव, इधर हो जाएगा सेवन वाई, सेवन से आप डिवाइड कर देंगे थर्टी फाइव को तो आपको y की वैल्यू फाइव मिल जाएगी। मतलब जब आप x की वैल्यू थ्री लेंगे तो y की वैल्यू आपको फाइव मिलेगी, तो इसीलिए यहाँ पे y इक्वल्स टू मैं फाइव लिखूंगा, ठीक है। मैंने आपको सॉल्व करके दिखाया है। तो इस लाइन के लिए आपको दोनों पॉइंट्स मिल चुके हैं। अब इस वाले लाइन के लिए दोनों पॉइंट्स निकालेंगे, ठीक है। तो आप इसमें जब x के जगह ज़ीरो रखेंगे तो y की वैल्यू फिर पॉइंट में मिलने लगेगी, और y की वैल्यू ज़ीरो रखेंगे तो x की भी वैल्यू पॉइंट में ही मिलेगी, क्योंकि ना तो ये नंबर फाइव से डिवाइड होगा ना ही सेवन से डिवाइड होगा। तो इसलिए आपको अब जीरो ज़ीरो नहीं रखना पड़ेगा, कुछ और रखना पड़ेगा। तो इस केस में देखिए मैं पहले क्या रखूँगा, ठीक है, बहुत ध्यान से देखिएगा।
मैं x के जगह माइनस टू रखूँगा, ठीक है, इस वाले में x के जगह माइनस टू रखूँगा। पहले आप देखिए माइनस टू रखने पे होगा क्या। तो इक्वेशन है सेवन एक्स, मतलब सेवन को माइनस टू में मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, प्लस फाइव वाई है और इधर फोर्टी सिक्स है, तो seven into minus two minus fourteen होता है, plus five y equals to forty six, ये माइनस फोर्टीन उधर जाएगा तो प्लस में आ जाएगा, five y equals to forty six plus fourteen, जोड़ लेंगे तो सिक्सटी आ जाएगा, ठीक है। तो y equals to sixty by five हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं बताइए। ये जो फाइव है वो उधर जाएगा तो डिवाइड में आ जाएगा, तो फाइव को जब सॉरी सिक्सटी को जब फाइव से डिवाइड करेंगे तो ट्वेल्व आएगा। इसका मतलब ये है जब आपने x की वैल्यू माइनस टू रखी तो y की वैल्यू आपको ट्वेल्व मिली, ठीक है। इसको मिटाएंगे और y की वैल्यू ट्वेल्व रख देंगे, ठीक है, y की वैल्यू ट्वेल्व, ओके। अभी तो एक ही पॉइंट हुआ है, अब एक और किसी तरह रखना पड़ेगा हमें। अब मैं देखिएगा y के जगह माइनस टू रखूँगा, देखते हैं क्या होता है। पहले सेवन एक्स तो एज इट इज़ लिख देंगे हम लोग, है ना, seven x as it is लिख देंगे, प्लस फाइव, आप देख सकते हैं फाइव वाई है, मतलब फाइव को माइनस टू में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फाइव इंटू माइनस टू हो जाएगा, इधर फोर्टी सिक्स हो जाएगा, seven x minus ten equals to forty six, minus ten उधर जाएगा तो प्लस टेन हो जाएगा, तो seven x equals to forty six plus ten that is fifty six. अब ये सेवन जब उधर जाएगा तो डिवाइड में आ जाएगा, तो ये जाएगा x equals to fifty six by seven that is seven से डिवाइड करेंगे तो एट आएगा। मतलब जब आप y की वैल्यू माइनस टू रखेंगे तो x की वैल्यू एट मिलेगी, ठीक है। तो अब हमें सारे पॉइंट्स मिल गए हैं, क्योंकि आप यहाँ से पॉइंट बना लेंगे टेन कॉमा ज़ीरो, यहाँ से पॉइंट बना लेंगे थ्री कॉमा फाइव, यहाँ से पॉइंट मिल जाएगा हमें माइनस टू कॉमा ट्वेल्व, और यहाँ से पॉइंट हमें मिल जाएगा एट कॉमा माइनस टू, ठीक है। तो किसी भी तरीके से आपको दो पॉइंट्स फाइंड करने होंगे, आपका graph बन के रेडी हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग टेन कॉमा ज़ीरो प्लॉट करेंगे। टेन कॉमा ज़ीरो कहाँ पे होगा? अगर ये सारे टू टू के गैप पे हैं, दो चार छः आठ दस, ठीक है, यहीं पे आएगा टेन कॉमा ज़ीरो। यहाँ पे मैं एक पॉइंट इस तरह से प्लॉट कर दे रहा हूँ, आपको दिख रहा होगा येलो कलर का है यहाँ पे। अब थ्री कॉमा फाइव प्लॉट करना है तो थ्री ये टू है, थ्री यहाँ पे होगा, ये टू है, ये फोर है, ये फाइव है, ठीक है। तो यहाँ और यहाँ इस तरह से यहाँ पे आएगा पॉइंट, ठीक है। पॉइंट कहाँ आएगा? एकदम यहाँ पे। मेरी बात आपको समझ आ रही है? दिख रहा है? यहाँ पे पॉइंट आएगा क्योंकि ये टू है, ठीक है। तो यहाँ बीच में थ्री पड़ेगा तो थ्री से ऊपर और फाइव तक चलना है हमें, तो ये टू हो गया, ये फोर हो गया, फाइव यहाँ पे आएगा। पॉइंट प्लॉट करना तो आता ही होगा, ठीक है। अब इन दोनों पॉइंट्स को मिला देंगे, इस पॉइंट और इस पॉइंट को मिला देंगे तो जो लाइन बनेगी वो कुछ इस तरह से दिखेगी, ठीक है। अब minus two comma twelve plot करना है, तो एक्स एक्सिस पे माइनस टू मतलब ऐसे, और ट्वेल्व तक ऊपर जाएंगे मतलब हम लोग कुछ यहाँ पे हमें पॉइंट मिलेगा, है ना, समझ आ रहा है बात। माइनस टू मतलब ये, और ट्वेल्व मतलब, सॉरी ये गलत बन गया है, ट्वेल्व यहाँ कहीं आएगा, है ना, यहाँ पे, ठीक है। तो आपको दिख रहा होगा ये रहा ट्वेल्व और ये रहा माइनस टू, ठीक है, ये ट्वेल्व है, two four six eight ten twelve, तो ट्वेल्व तक और माइनस टू तक। अब eight comma minus two plot करना है तो माइनस टू अब वाई एक्सिस पे चाहिए, मतलब यहाँ पे माइनस टू और एट तक जाना है, मतलब यहाँ तक, ठीक है। तो पॉइंट यहाँ कहीं आएगा, ठीक, पॉइंट जो है वो यहाँ पे आएगा, दिख रहा होगा आपको, ये है माइनस टू और ये है एट, ठीक। तो अब ये पॉइंट और ये पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे तो फिर से एक लाइन मिल जाएगी। तो आप देख सकते हैं दोनों लाइन यहाँ पे मिल रहे हैं, है ना। अब यहाँ से अगर इधर चलें और यहाँ से नीचे चलें तो हमें पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिल जाएगा, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, ऐसे और नीचे की तरफ, ठीक। तो आप देख सकते हैं ये टू है, ये फोर है, तो ये वाला पॉइंट फाइव होगा, तो मतलब y की वैल्यू फाइव हो जाएगी, ठीक। और ये टू है तो ये थ्री हो जाएगा, तो यहाँ पे ऊपर थ्री, ठीक है। तो ऐसा मैं कह सकता हूँ x की वैल्यू थ्री हो गई और y की वैल्यू फाइव, ठीक है। ये जो पहला होता है वही x का वैल्यू होता है, जो दूसरा होता है वही y का वैल्यू होता है, तो x और y की वैल्यू मिल गई। तो मैं कहूँगा कॉस्ट ऑफ पेंसिल, पेंसिल की कॉस्ट कितनी है, थ्री रुपीज़, तीन रुपये का एक पेंसिल है। और cost of pen, cost of pen कितना है, फाइव रुपीज़, ठीक है। और यही एक्चुअल में होता भी है, हमारे यहाँ तो तीन रुपये में ही पेंसिल मिलती है और पाँच रुपये में पेन मिलता है। अपने यहाँ बताइएगा कि आपके यहाँ कितने रुपए में पेंसिल और कितने रुपए में पेन मिलता है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो मैंने दोनों क्वेश्चन सॉल्व करा दिए हैं। अगर आपको पूरे एक्सरसाइज का सोल्यूशन चाहिए, ठीक है, तो मैंने क्लास टेंथ के ऊपर एक प्लेलिस्ट बनाया है जिसमें मैथ के जितने भी चैप्टर्स हैं उन सबका एक्सरसाइज वाइज सोल्यूशन वीडियो आपको मिल जाएगा उस प्लेलिस्ट के अंदर, ठीक है। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।